Hello everyone, welcome back to my channel Easy Learning with Himaal. So guys, as you know, मैंने term 1 grammar की तैयारी स्टार्ट करा दी है, स्पेशली फॉर क्लासेस 9, 10 या 11, या अगर आप और भी किसी ग्रेड में हो 6, 7, 8 या किसी भी ग्रेड में और आप Grammar पढ़ना चाहते हो तो आप ये वीडियोस मेरी term 1 Grammar की बच्चे देख सकते हो। सो ऑलरेडी अगर मैं term 1 सिलेबस की बात करूँ तो उसमें मैंने दो टॉपिक्स पूरी तरीके से कवर कर दिए थे बच्चे, tenses और determiners along with explanation video and MCQ video. फिर मैंने थर्ड वाला टॉपिक बच्चे शुरू किया, कल मैंने रिलीज की MODALS की explanation video, one shot revision में मैंने पूरा MODALS क्लियर कर दिया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर मैं आई बटन में इसका लिंक डाल दूंगा और उसके साथ साथ एंड में भी मैं आपको और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दूंगा, ठीक है, जिससे कि आप मॉडल का वन शॉट रिवीजन देख सकते हो। इस वीडियो में बच्चे मैं आपको MODALS के टॉप 20 MCQs कराने वाला हूँ कि एक ऐसे 20 MCQ जिससे आपका पूरा MODALS term 1 के लिए प्रिपेयर हो जाए। और अगर आपको पुरानी वीडियोस देखनी है, लिटरेचर की वीडियोस देखनी है, राइटिंग सेक्शन की वीडियोस देखनी है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहां पे क्लिक करके सारी वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए MODALS की तैयारी स्टार्ट करते हैं और टॉप 20 MCQs करते हैं, तो आप भी साथ साथ सॉल्व कर सकते हो। अगर आपको टेस्ट की तरह इस वीडियो को करना है कि आपको चेक करना आपके कितने क्वेश्चंस ठीक होते हैं, तो आप पॉज कर करके you can also answer the questions. Start करते हैं विद क्वेश्चन नंबर 1। और मैंने काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए हैं, वो क्वेश्चंस लिए हैं जहां पे आप लोगों को कंफ्यूजन बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। So he dash do this if he tried, ये ऐसा क्वेश्चन है जिसमें बच्चे इतना ज्यादा कंफ्यूज होते हैं। तो यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं, कैन है, कुड है, मे है, माइट है। कल की वीडियो में मैंने सारी चीजें डिटेलिंग में पढ़ाई थी, उसी की एप्लीकेशन अब यहाँ पे यूज होने वाली है। तो यहाँ पर काफी बच्चों को लगता है कैन आएगा, बट बच्चे यहाँ पे कैन नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा माइट। तो पहले मैं आपको चीजें क्लियर करता हूं कि क्या मतलब है इसका। ये सेंटेंस कह रहा है कि वो ये काम कर सकता है अगर वो कोशिश करेगा। तो यहाँ पे if word जो है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, पॉसिबिलिटी। कि पॉसिबिलिटी की बात हो रही है कि श्योरिटी नहीं है कि वो काम होगा, ये काम तभी होगा अगर वो ट्राई करेगा। और यहाँ पे ट्राइड लिखा हुआ है, यहाँ पे ट्राई नहीं लिखा, ट्राइड लिखा हुआ है, तो ये पास्ट टेंस में है। तो मैंने आपको बच्चों बताया था कि अगर हम पॉसिबिलिटी की बात करते हैं, हम किसी ऐसी एक्शन के बारे में बात करते हैं जिसके बारे में हम श्योर नहीं है और वो पास्ट टेंस में भी हो तो माइट यूज करते हैं। अगर यही पॉसिबिलिटी प्रेजेंट में होती तो मे यूज करते। तो इसका आंसर क्या है बच्चे, डी माइट। अब करते हैं सेकंड क्वेश्चन की, she dash run as fast as you. तो अगर मैं क्वेश्चन का मीनिंग देखूं, क्वेश्चन का मीनिंग ये है कि ये भी तुम्हारी तरह फास्ट दौड़ सकती है। मतलब यहां पे बात हो रही एबिलिटी की कि she has the ability to run fast. Plus ये पास्ट टेंस में बिल्कुल भी सेंटेंस नहीं है, ये सेंटेंस प्रेजेंट टेंस में है क्योंकि रन लिखा हुआ है, रन आपका फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, प्रेजेंट टेंस है। तो जब एबिलिटी या कैपेसिटी की बात प्रेजेंट टेंस में की जाती है तो आंसर आता है कैन। तो यहां पे क्या आएगा, she can run as fast as you.
अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, third question, you dash work hard to win a scholarship. कि देखो अगर तुम्हें स्कॉलरशिप जीतनी है तुम्हें बहुत वर्क हार्ड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम सजेशन दे रहे हैं, क्लियरली लग रहा है बच्चे हम किसी को सजेस्ट कर रहे हैं कि देखो मेरी तरफ से सजेशन है कि अगर तुम्हें स्कॉलरशिप जीतनी है तुम्हें बहुत वर्क हार्ड करना पड़ेगा। तो जब हम सजेशन देते हैं तो हम तीन तरह के मॉडल यूज करते हैं, शुड, मस्ट और ऑट टू। और यहाँ पे तो आपको एक ही तरह का मॉडल दिख रहा है इन तीनों में से, दैट इज शुड। तो ये क्लियरली आंसर आपका शुड हो जाएगा। और आप जब शुड को सेंटेंस में भी पुट करोगे तो भी आपको बिल्कुल मीनिंग कंप्लीट लगेगा, you should work hard to win a scholarship. अगला question, she dash contact the doctor at once. Again एक सजेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट सजेशन है, ये कोई चीज है जो बहुत जरूरी है कि उसको अपने डॉक्टर को कॉन्टैक्ट करना चाहिए, ठीक है। तो जब कोई स्ट्रॉन्ग सजेशन होती है, जब नेसेसिटी की बात आती है तो मस्ट यूज करते हैं, ऑट टू यूज नहीं करेंगे। ऑट टू इसलिए यूज नहीं करेंगे, ऑट टू तो जनरल सी सजेशन है, यहाँ पे चॉइस नहीं है। जब डॉक्टर को दिखाने की बात आती है तो वो चीज इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। Visiting a doctor is an important thing, ठीक है। तो ऑट टू तो होता है कि चलो जी ऐसा होना चाहिए मॉरल वैल्यूज के अकॉर्डिंग, बट यहाँ पे जो सजेशन है वो काफी जरूरी है, काफी नेसेसरी है, काफी स्ट्रॉन्ग सजेशन है, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा, मस्ट। तो ए आंसर आ जाएगा, she must contact the doctor at once. Fifth question करते हैं, I was afraid that if I asked him he dash refuse. Again बच्चे, जैसे मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में बताया था, जब इफ की बात आती है तो इसका क्या मतलब है, possibility. And I was afraid तो पास्ट टेंस। तो जब पॉसिबिलिटी की बात पास्ट टेंस पे करते हैं तो हम कौन सा मॉडल यूज करते हैं, माइट। तो यहां पे आएगा आंसर माइट। आगे बढ़ते हैं, sixth question, dash I go to the bathroom please. तो अब यहां पे प्लीज लिख दिया है, प्लीज से क्या मतलब पता, पता चल रहा है हमें कि एक फॉर्मल परमिशन है। इनफॉर्मल परमिशन में हम कभी भी प्लीज नहीं यूज करते। जब हम बहुत पोलाइट वे में बोलते हैं, जब हम एक फॉर्मल परमिशन लेते हैं तब हम प्लीज यूज करते हैं। और फॉर्मल परमिशन में मैंने आपको बताया था सिर्फ और सिर्फ मे यूज होता है। इनफॉर्मल परमिशन में तो आप कैन और मे दोनों यूज कर सकते हो, बट फॉर्मल परमिशन में आपका सिर्फ और सिर्फ मे यूज होता है। तो यहां पे क्या आएगा, may I go to the bathroom please. आगे बात करते हैं question number 7, you look very confused by the homework friend, dash I help you. कि वो पूछ रहा है कि मुझे तुम काफी कंफ्यूज लग रहे हो, क्या मैं तुम्हारी मदद करूं। अगेन वो परमिशन ले रहा है बट अपने दोस्त से। दोस्त से कोई भी फॉर्मल परमिशन नहीं लेता, दोस्त से बिल्कुल इनफॉर्मल परमिशन ली जाती है कि तुम मुझे बड़े कंफ्यूज लग रहे हो तो I am taking a permission, क्या मैं तुम्हारी हेल्प करूं। तो यहाँ पे इनफॉर्मल परमिशन है तो कैन और मे ही आ सकते हैं, और यहाँ पे मे तो ऑप्शन में दिया ही नहीं है, तो क्या आएगा आपका, कैन आएगा।
अगला question, when Juan was two he dash already speak very well. कि जब जुआन दो साल का था वो बहुत अच्छा बोल लेता था। तो यहाँ पे जुआन की एबिलिटी के बारे में बात की गई है, ध्यान से देखिए यहाँ पे जुआन की एबिलिटी के बारे में बात की गई है कि वो बोल सकता था, अच्छा एबिलिटी। अब एबिलिटी के साथ अगर प्रेजेंट होता है तो कैन आ जाता है, पास्ट होता है तो कुड आ जाता है, बट यहाँ पे वॉज क्लियरली ये शो कर रहा है कि एबिलिटी के साथ पास्ट टेंस है, तो क्या आएगा बच्चे, कुड आएगा। तो बी आंसर आ जाएगा could. Question nine, she dash visit her grandparents house during holidays. तो ये बात है कि वो हॉलीडेज पे अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर जा सकती है। देखो यहाँ पे डेयर टू नहीं आएगा, हम किसी को धमकी नहीं दे रहे, ऑट टू भी नहीं आएगा, हम कोई सजेशन नहीं दे रहे, और कैन भी नहीं आएगा। आपको ऐसा लगेगा कैन आ रहा है, she can visit her grandparent house during holidays, but can नहीं आएगा क्योंकि ग्रैंड पेरेंट्स के घर जाना हमारी कोई एबिलिटी थोड़ा है, that is not an ability होता है कि हाँ मैं ये काम कर सकता हूँ। यहाँ पे क्या है, एक पॉसिबिलिटी कि हो सकता है वो छुट्टियों में अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर जाए। तो मॉडल्स में बड़ी बार ऐसा लगता है कि ये भी आंसर हो सकता है, आपको मोस्ट सूटेबल आंसर ढूंढना है तो माइट आ जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, the audience dash settle before the doors are closed. Again suggestion दे रहे हैं कि जब दरवाजे बंद होंगे, शो शुरू होगा, उससे पहले ऑडियंस को सेटल डाउन हो जाना चाहिए। तो सजेशन के केस में शुड, मस्ट और ऑट टू यूज करते हैं, और ये इंपॉर्टेंट सजेशन है कि भाई शो शुरू होने वाला है, इट इज वेरी नेसेसरी कि सारे ऑडियंस अपनी सीट्स पर बैठ जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्लियरली कौन सा यूज करोगे, मॉडल मस्ट यूज करोगे, ठीक है। सो टोटल ट्वेंटी MCQs है बच्चा, हमने टेन MCQs कर दिए। उससे पहले मैं आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करने वाला हूं, ठीक है। सो I know आप लोगों का सबका एक ड्रीम होगा कि आपको एक अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में जाना है, आईआईटी का पेपर क्रैक करना है, या जो लोग मेडिकल फील्ड में जाना चाहते हैं वो बहुत ही टॉप मेडिकल कॉलेज में जाना चाह रहे होंगे और वो NEET एग्जाम देने वाले होंगे, ठीक है। और you all know कि आईआईटी NEET इनकी कोचिंग जो होती है वो काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाती है, ठीक है। सो मैं आपको एक बहुत अमेजिंग offer के बारे में बताने वाला हूँ, that is COMBO OFFER, जिसमें आप दो साल की सब्सक्रिप्शन लेके आपको दो साल टोटली फ्री में मिलेंगे। And this offer is for ninth and tenth class students, और इस offer में आप कंपटीशन प्लस सीबीएसई दोनों पढ़ सकते हो। So let me quickly tell you about combo offer.
So guys, this is a combo offer in which you can crack your IIT JEE और NEET along with CBSE. So अगर आप 2 इयर्स की COMBO SUBSCRIPTION लेते हो, that is COMBO SUBSCRIPTION includes both CBSE as well as your competitive exams, तो आपको 4 साल की सब्सक्रिप्शन फ्री में मिलेगी। मतलब अगर आप 2 इयर्स का सब्सक्रिप्शन प्लान लोगे तो उससे आप 4 साल के लिए पढ़ सकते हो। तो जो एक्चुअल प्राइस है बच्चे सब्सक्रिप्शन का, that is 81,000 for 2 years, और जो प्राइस है वो रिड्यूस होकर offer प्राइस हो जाएगा आपका 68,682 रुपीज ओनली।
और बच्चे ये क्लासेस नाइन्थ और टेंथ के लिए है and it is only for first 500 subscribers, तो आप जल्दी से सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। और गाइज एक और अमेजिंग चीज़, ये सिर्फ आईआईटी के लिए नहीं है, ये NEET के बच्चों के लिए भी है। अगर आप NEET के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, अगेन अगर आप दो साल की COMBO SUBSCRIPTION लोगे तो आपको चार साल की सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगी, मतलब दो साल के साथ दो साल की सब्सक्रिप्शन टोटली फ्री। तो बच्चे अगर आप सब्सक्रिप्शन लोगे तो आपको क्या बेनिफिट्स होने वाले हैं, देखो आप इंटरैक्टिव लाइव क्लासेस अटेंड कर सकते हो, आप टेस्ट सीरीज में एनरोल कर सकते हो, आप क्विजेज में पार्टिसिपेट कर सकते हो, आपको स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलेंगे, आपको, अ, पीडीएफ फॉर्म में notes मिलेंगे और आप अनलिमिटेड कोर्सेज में एनरोल कर सकते हो और टॉप एजुकेटर के साथ एक ही प्लेटफॉर्म पे पढ़ सकते हो। ठीक है, तो अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेनी है और अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो आप मेरा कोड यूज कर लेना HS19, ये वाला कोड यूज करके आपको इस सब्सक्रिप्शन प्राइस पर डिस्काउंट मिलेगा और दो साल की सब्सक्रिप्शन एक्स्ट्रा फ्री में मिल जाएगी। तो जिन जिन बच्चों को NEET और IIT JEE की प्रिपरेशन करनी है, check the description box below, take the subscription using my code HS19।
Next question बच्चे, question number 11, there dash be a famous shop here. इसका क्या मतलब है, यहाँ पे एक फेमस शॉप हुआ करती थी, ठीक है। तो यूज्ड टू, ऐसे मॉडल्स में क्या आंसर आता है, यूज्ड टू। शुड नहीं, कोई सजेशन नहीं दे रहे, ऑट टू कोई सजेशन नहीं दे रहे, वुड यहाँ पे नहीं यूज होगा, there would be a famous shop here, ये बिल्कुल सेंस नहीं बना रहा है। यहाँ पे जो मॉडल यूज होगा वो है यूज टू, मतलब कोई भी चीज यहाँ हुआ करती थी, ठीक है, तब हम यूज टू यूज करते हैं। अगला, there has been a landslide, you dash be careful while driving there. बहुत इंपॉर्टेंट सजेशन है, बहुत नेसेसरी सजेशन है कि देखो आगे लैंडस्लाइड है, तुम्हें बहुत केयरफुली ड्राइव करना पड़ेगा। तो मैंने आपको बताया था इंपॉर्टेंट सजेशंस में आप शुड और मस्ट ही यूज करते हो, और यहाँ पे मस्ट ऑप्शन में दिया हुआ है, इसलिए must is the correct answer, तो यहाँ पे हम मस्ट लगा देंगे। आगे बढ़ते हैं, we dash definitely look into the matter the officer affirmed, मतलब ऑफिसर ने कंफर्म किया कि हम डेफिनेटली इस मैटर पे ध्यान देंगे, इस मैटर के बारे में सोचेंगे। तो क्या आपको सेंटेंस से क्लियरली पता चल रहा है फ्यूचर की बात हो रही है कि हम डेफिनेटली फ्यूचर में इस मैटर के बारे में स्टडी करेंगे। तो जब फ्यूचर की बात होती है तो बच्चे विल यूज होता है, तो यहाँ पे सी विल आएगा, ought to would dare to नहीं आएगा, ये तो सेंस ही नहीं बना रहा। Next, oh I dash have love to go with you all, मतलब सपोज आपको कोई बोलता है कि हमारे साथ घूमने चलो, है ना, बट आप नहीं जा पा रहे हो, आप बोलते हो कि मैं नहीं जा सकता, मतलब वो चीज़ फ्यूचर में होनी है, ठीक है। बट जब आप उसी विल को पास्ट टेंस में यूज करके यूज करोगे, जैसे मैंने आपको क्या बोला था, will is used in future, but अगर वो reported speech में होता है, उस चीज को हम पास्ट टेंस की तरह यूज करते हैं, तो विल की जगह वुड आता है। तो अगर आप वुड यहां पे पुट करके भी देख लो, देखो कितनी अच्छी सेंस बन रही है, ओ I would have love to go with you all.
कि मेरा मन था तुम लोगों के साथ जाने का। जब जाने की बात हो रही थी तब वो फ्यूचर था, बट अब वो बात हो चुकी है, वो पास्ट बन चुका है। तो तब जब फ्यूचर में वो बात यूज हुई होगी तो विल यूज करके की गई होगी। बट अब वही चीज को जब हम पास्ट में रेफर कर रहे हैं तो विल चेंज हो जाता है वुड में। तो यहाँ क्या आएगा? वुड। आगे बात करते हैं, dash you pass me the salt and pepper. आप रिक्वेस्ट कर रहे हो, ठीक है, कि क्या आप मुझे सॉल्ट एंड पेपर पास कर सकते हो, तो यहाँ पे क्या आएगा? कैन, ठीक है। और वैसे भी देखो यहाँ पे एबिलिटी की बात हो रही है कि क्या आप कर सकते हो। एबिलिटी का मतलब यही है ना हिंदी में कर सकते हो, क्या आप सॉल्ट एंड पेपर पास कर सकते हो, तो कैन। अगला, the restaurant serves the best sushi, you dash definitely try. Definitely का क्या मतलब है? वेरी स्ट्रॉन्ग सजेशन कि उस रेस्टोरेंट में बेस्ट सुशी मिलता है, तुम्हें ट्राई करना ही चाहिए। जब बहुत स्ट्रॉन्ग सजेशन होता है हम क्या यूज करते हैं? शुड। तो यहां क्या आएगा? शुड। अगला, you dash be informed about the result soon. तुम्हें जल्दी रिजल्ट के बारे में इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। यहां पे सून वर्ड बता रहा है ये चीज फ्यूचर में होगी, अभी रिजल्ट आया नहीं है, बट जब रिजल्ट आएगा तुम्हें इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो जहां फ्यूचर की बात होती है वहां हम विल यूज करते हैं, you will be informed about the result soon. Next, don't you dash lie to me exclamatory mark. जैसे टीचर है ना, वो आपको वार्निंग देती है, खबरदार जो मेरे साथ झूठ बोला, वो ही यहां पे हो रहा है। तो जब वार्निंग की बात होती है तो डेयर यूज करेंगे, don't you dare lie to me, खबरदार जो मेरे साथ झूठ बोला, तो आंसर क्या आएगा? डेयर। अगला question, the road seems uneven. Road थोड़ी उबर खाबड़ है, अनइवन है, यू डैश स्लो डाउन, तुम्हें स्लो डाउन हो जाना चाहिए, ठीक है। वैसे बहुत स्ट्रॉन्ग सजेशन है, शुड या मस्ट आना चाहिए, बट शुड और मस्ट नहीं दिया, यहाँ पे नीड टू दिया है, तो नीड टू भी आप यूज कर सकते हो। नीड टू मतलब ये जरूरी है, रोड आगे अनइवन है, तुम्हें धीरे चलना है, ये तुम्हारे लिए जरूरी है, तो नीड टू भी हम स्ट्रॉन्ग सजेशंस के लिए यूज कर लेते हैं अगर कोई चीज इंपॉर्टेंट हो, इसकी जरूरत है, तुम्हें स्लो डाउन होने की जरूरत है। Last question, it was a long day, you dash be hungry. तो देखो कोई इंसान थक के आया था तो आप अज्यूम ही तो करते हो, आप कंफर्म तो नहीं बोलते, आप बोलते हो यार काफी लंबा दिन था, तुम्हें हो सकता है भूख लगी हो, तुम्हें भूख लग रही होगी, मतलब एक, एक तरह से आप अज्यूम कर रहे हो, पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हो, तो आपका मे आ सकता है, माइट आ सकता है, ठीक है। बट यहाँ पे क्लियरली वॉज लिखा है तो पॉसिबिलिटी पास्ट टेंस में, तो माइट आएगा, so A is your might. So guys that was all about today's video. और इस वीडियो के साथ मैंने आपको term 1 english grammar के तीन टॉपिक्स खत्म करा दिए, that is tenses, that is determiners and modals. हमने तीन टॉपिक्स बिल्कुल कवर कर लिए, सारे जितने भी टॉपिक्स है सबके लिंक्स आपको एक ही प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे term 1 english grammar की, जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आ गई तो बच्चों लाइक कर दो, कोई भी डाउट है तो कमेंट कर दो, अपने सारे दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दो। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel easy learning with HIMAAL and press the bell icon too so that you receive regular notifications of my video. और आप मुझे मेरी सोशल मीडिया पे भी कनेक्ट कर सकते हो, Telegram, Instagram as well as on my email ID. Social media के लिंक्स भी बच्चे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you guys, have a very nice day.